युबावक और राज्य आपदा फोर्स में नौकरी का सुनहरा अफसर बिहार में ऐसे बदलेगी स्वास्त सुविधा यह जिला बनेगा टाइल्स इंडस्ट्री का हब रेलवे एक बार फिर से यह सुविधा करने जा रहा है बहाल स्वारम कांगुली ने बताया उन्होंने विराज को कोई सलाह क्यों नहीं दी अब चलिए बढ़ते हैं शाम तक की बड़े खबरों की और विस्तार से बिहार में ऐसे बदलेगी स्वास्त सुविधा बिहार की स्वास्त विवस्ता की तस्वीर अब बदलने वाली है वो ऐसे क अब बिहार के सभी जुला अस्पतालों में मरीजो को अस्पताल की विवस्ता और वहां उपलब्द सुविधाओं आदी की ज़ानकारी देने के लिए डिजिटल डिस्प्ले बोज लगेंगे अफस्पतालों की दश्वां बेसुधार के क्रब में इस बोज को लगाय ज़ा अधिकारियों को 60 दिनों की मुहलत दी गई है युवाओं को राज्य आपदाफ फोर्स में नौकरी का सुनहरा अवसर बिहार के युवाओं के लिए रोजगार का सुनहरा अवसर है बिहार में आपदाओं से होने वाले ख्षती को देखते हुई बिहार सरकार के भाग ने SDRF यानि स्टेट डिजास्टर रिस्पॉंस फोर्स में प्रतिन्यूकती के लिए बिहार विशी ससर पुलीस के 393 अतिरित पदों के स्रुजन की स्विकृती दी है इनमें 20 निरिक्षक, 75 अवर निरिक्षक, 69 हेड कॉंस्टेवल यानि ग्राउंट ड्यूटी या रेडियो ऑपरेटर, 14 हेड कॉंस्टेवल वाहंस मोटर बोर्ट चालक और 225 कॉंस्टेवल के पद शामिल हैं इन पदों पर स्विकृत पुलिस कर्मियों को डिजीपी के अस्तर से विफेन वाहनियों में वित्रित किया जाएगा इसके अलावा प्रापधान के अनुरूप SDRF में प्रतिन्यूकति की जाएगी थालिस सीटों पर नामांखन के लिए 12 सितंबर को www.biharcetbedlnmu.in पर मेरिट लिस्ट जाड़ी कर दी जाएगे प्रथम वो दूतिय कांसलिंग में जिन्ही कॉलेज आवंटित नहीं किया गया था वे अभ्यर्थी 13 और 14 सितंबर को अपने कॉलेज की वरियता का पुना चोयन कर सकते हैं विद्यार्थी यहां अधिक्तम बाड़ कॉलेजों का चोयन कर सकते हैं रजनी राय का बिहार कबड़ी टीम में हुआ चोयन बिहार में परतिभाओं की कमी नहीं है आए दिन कोई ना कोई परतिभावान युवा और युवती अपने गाउ जिले से निकल कर बिहार का नाम रोशन करते हैं उन्हीं में से एक बनी है रजनी राय जो अब कबड़ी में बिहार की तरफ से राश्ट्री अस्तर पर खेलेंगी इस दोडान बिहार कबड़ी टीम का हिस्सा बनने के बाद राश्ट्री खिलाडी रजनी राय पहली बार अपने ग्रिह जुला सिवान पहुँची यहां उनका धोल नगारो और बैंड बाचवा के साथ भव्य स्वागत हुआ जिसके बाद वो अपने पैत्रिक गाउ जीरा देई के शंकरपुर गाउ पहुची यहां ग्राम मिनो ने जमकर आतिश बाजी की और माला पहना कर उनको पूरे गाउं में घुमाया राश्ट्री का बड़ी खिलाडी रजुनी राय के लिए यहां समान समारो का भी आयोजन किया गया था यहां जुला बनेगा टाइल्स इंडस्ट्री का हब अब बिहार का भागलपुर जुला टाइल्स इंडस्ट्री का हब बनेगा वो इसलिए क्योंकि भागलपुर में प्रपैति कोईला खान के उपर की मिटी भी सोना है जिहां आपको बता दें कि यहां उचकोटी का वर्ल्ड गलास टाइल्स कले मिला है इसे उच गुनवत्ता का टाइल्स बनेगा इसके लिए खानेवं भुततो विभाग व्यापक काड़ी योजना बना रहा है यहाँ टाइल्स इंडस्ट्री लगाने की योजना है और इसी के साथ यहाँ उद्योग लगाने से बिहार सरकार के खजान में ना केवल भारी भरकम राश्वी आएगे बलकि बड़ी संख्या में रोजगार के अबसर भी उपलप्त होंगे माना जा रहा है कि विभाग को जितना राजजस व अभी आता है उसमें कई गूनी व्रिधी होगी रेलवे एक बार फिर से यह सुवधा करने जा रहा है बहाल भारतिय रेलवे ने कोरोना काल में एसी बोग्यों में कंबल और चादर मुहया करने की सुवधा पर रोक लगा दी हालांके रेलवे यह सुवधा दोबारा मुहया कराने जा रहे है आपको बता दे कि आगामे 20 त ट्रेनों में यात्रियों को कंबल और चादर मिलेगा इसे लेकर भारती रेल ने तईयारी शुरू कर दिये रक्सॉल से खुलने वाली सदभावना एकस्प्रिस सहित अन्य ट्रेनों में यह सुविधा लागू होगी इकानिमी कोच के यात्रियों को भी उसी तरह बेड लिनन का एक सेट मिलेगा जैसे AC3 या AC2 के यात्रियों को मिलता है हालांकि अभी यत्या नहीं हुआ है कि यह सुविधा फ्री में मिलेगी या चार्जेवल होगी मुख्यमंत्री का आदेश विथानों का लैंड लाइन फोन हर हालत में रहे चालू मुख्यमंत्री तेश कुमार ने बीतिन विधी विवस्था को लेकर उच असरिये समिक्षा बैठक की इस दोराद मुख्यमंत्री ने अफसरों को साफ हिदायत दी कि अपराद नियंतरन में किसी तरह की कोताही नहीं होनी चाहिए उन्होंने बैठक में मौझूद आला अधिकारियों को यह नर्देश दिया कि अपरादियों को सचा दिलाये जाने को लेकर अस्पेडी ट्रायल में तेजी लाएं अपराद अनुसंधान का काम सर समय पूरा करें साथ ही मुखमंतरिन अपने आदेश में कहा कि हर हाल में थाने का लेंड लाइन चालू रहे इसका इंतजाम करवाया जाए बिहार के युवा किर्केटरों को मिलेगा हुनर दिखाने का मौका किर्केट के शौकिंग युवाओं के लिए अच्छी ख़बर है राजधानी ही पतना में अंडर 19 किर्केट का ट्रायल 13 सितंबर से शुरू होने वाला है इस दोरान उभरते खिलारी अपने हुनर की जहलक दिखा सकेंगे पतना डिस्ट्रिक किर्केट असोशियेशन पीडिसीये की एड हॉक कमेटी 13 सितंबर से शाखा ग्राउंट में 19 साल से कम उम्र के किर्केटरों का ट्रायल करेगी जीले के किर्केट खिलाडियों को राज्री इवम्राश्री अस्तर पर हुनर दिखाने का मौका मिलेगा आपको बता दे कि पीडिसीये की एड हॉक कमेटी के चेर्मेन रवी कीरन के अलावा चार सदस्यों की टीम को पतना में क्रिकेट की गतिवीधियों को संचालित करने की जिमेवारी मिली है यह ट्राइल राजिंद्र नगर के रोड नंबर साथ के पास इस्थित शाखा ग्राउंड में होगा 13 सितंबर सुबह 9 बजे से अंडर 19 ट्राइल शुरू हो जाएगा दारोगा को अपने ही थाने में खानी पड़ी हवालात की हवा बिहार के नवादा जुला का एक मामला सामने आया है जहाँ एस्थि के सख्स रवये के वज़ा से यहाँ के पास दारोगा को अपने ही थाने में हवालात की हवा खानी पड़ी है इसके बाद पुलीस विभाग पर सवाल खड़े हो रहे हैं जौनकारी के मताबिक के एसपी गौडव मंगला बीतेद गुरुबार को रात करीब नौ बज़े नगर थाने में कांजो के रिव्यू करने के लिए गए रिव्यू में नगर थाना के पाच पुलीस अफसरों का पर्फोर्मेंस खड़ा पाया गया आरोप है कि इसके बाद एसपी के आदेश पर पाचों पुलीस अफसरों एसाई सत्रूबन पासवान, एसाई राम परेखा असी, एसाई संटोश पासवान, एसाई संजसी और रामेशुर उडाओ को नगर थाने की हाज़त में कुछ देर के लिए बंद कर दिया गया उड़ी शोकॉस नोटिस दिया जा रहा है, हालांके एसपी ने अपने उपर लगे सभी आरोपों से इनकार कर दिया है बच्चा चोर समझकर पिंडदानियों की करदी पिटाई राज्य में बच्चा चोरी का अफवात तेजी से फैल रहा है, इस चक्र में गया में पिंडदान करने आये दो पिंदानियों को बच्चा चोर समझ कर पिटाई कर दी जानकारी के मुताविक गया जुले के बोध गया है बच्चा चोर समझ कर दो पिंदानियों की पिटाई कर दी गई है बाद में पुलिस ने पहुंच कर दोनों की जान बचाई दोनों पिंदानियों उतरप्रदेश क इलाहबाद के रहने वाले हैं पंडा ने उनकी पहचान की तो लोगों का गुसा शान्त हुआ वहीं नावादा भी महला के वेश में गूम रहे एक युवक से बच्चा चोरी के शक में बुरी तरह मार पीट हुई इससे पहले कटिहार में भी बच्चा चोरी के आरूप में छ शान किशोर ने नितिश कुमार के पिछले दिनों हुए दिली दौरे पर कहा कि नितिश जी की बात को कौन गंभीरता से लेगा वो तो खुद दो महीने पहले भाजपा के साथ थे अगर वो प्रियास कर रहे हैं और सभी को जोड़ पाते हैं तो अच्छा है लेकिन जितना ह हमार अनुभव है इन सब बैठक से कुछ निकलता नहीं है पिके ने कहा कि ये ठीक है कि नितिश कुमार पीम का चैरा है लेकिन सम विधान के मुताविक हर आद्वी पीम पत्का दावेदार हो सकता है नेता प्रतिपक्ष समरा चौधरी के मा पार्वती देवी का निधन बि का राजनती और समाज सेवा में अच्छा रुद्वा था पारवती देवी के निधन पर विधान समभा में प्रतिपक्ष के नेता विजय सिन्हा भाजपा के प्रदेश वध्यक्ष डॉफ्टर संजय जासवार उपमुक मंतरी तारकिशो परसाद राज्य सभास दस सुशिल मोती, पुर्भ मंतरी मंंगल पांटे, नंकिशोर्प यादव, प्रेम, कुमार, जवेश, मिस्रा ने शोक परकट किया बिहार के इन तीन मंत्रियों ने मुबाइल की रोशनी में लोगों को किया संबोधित नकसली इलाकों में बिजली गुल होने के बाद मुबाइल की रोशनी में जनसभाकों बिहार के मंत्रियों द्वार संबोधित करने की खबर खुब चल रही है दरसल रोतास जुली के चुनारी में बिहार व सरकार के तिन मंत्रियों ने मुबाइल की रोशनी में सभा की जो चर्चा का विशे बना हुआ है ये अक्षेतर नकसल प्रभावित शेत्रों में शामिल है चुनारी के अस्थानी कॉंग्रेस विधायक तथा बिहार सरकार्वी पंचाहती राज मंत्री मुडारी प्रसाद गौतम पिछ्वरा अति पिछ्वरा कल्यान मंत्री अनीता देवी तथा अलप संखे कल्यान मंत्री ज इस वज़ा से उन्हें अगले महिने शुरू होने वाली टी-ट्विंटी वर्ल्ड कप के मद्दे नजर सवालों के घेड़े में देखा जा रहा था लेकिन अब कहानी पूरी तरह से बदल चुकी इस बीच अब बिसी से अधक्षु सौरफ गांगली से जब पूछा गया कि क्या उन्होंने इस दोरान कोहली को कोई सलाह दी तो उन्होंने कहा कि वह ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें शायद ही कभी ऐसा स्टार बलेबास देखने को मिलता है गांगली ने कहा कि टीम बहुत यात्रा करती है मुझे उनसे मिलने का समय नहीं मिलता उन्होंने कहा कि मै उनसे उतना नहीं मिल पाता, मैं BCCI का अध्यक्षूर, लेकिन वे लोग हमेशा यात्रा करते रहते हैं, वो हर समय सफर पर रहते हैं, इसलिए आपके पास उन्हें ज्यादा देखने का मौका नहीं मिलता है देश भर में आये 10,000 से कम कोरोना के मामले, केंद्रे स्वास्त मंत्राले दौरा आज यानी रविवार को जारी किये के कोरोना रिपोर्ट के अनुसार, पिछले 24 घंटे में कुल कोविट-19 के पांच वुज़ा 76 नए मामले सामने आये हैं, वहीं बिहार की बात करें, तो यहा सबसे अधिकर 40 नए मामले सामने आये हैं, वहीं बिते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल 1,3,580 कोरोना सेंपल की जाज की गई है, जोहां 155 मरीज ठीक होकर घर भे वापस लोटे हैं बीते दिन हमारे दोरा पुछेगा सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब में कॉमें लिकर दिया था जिनों पुछेगा सवाल का जवाब दिया है, उनके नाम है सुनील कुमार, मिर्टुन जय कुमार, राज कुमार परसाद, राम पकाश कुमार, राज़ेश कुमार पवन सीह, राम शंकर सीम, बदन कुमार सतीश कुमार और मेसम रेजा इसके साथ ये बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है कि आपके शुत में सड़कों के स्थिती कैसी है अपना जवाव में कॉमेंट सेक्षों में लिकर जरूर बता है आज के अगर आप यूट्यूब से देख रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप फेस्बुक से देख रहें तो पेस को लाइट करना ना भूले धन्यवाद